आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा क्वेश्चन है epsilon क्या होता है। तो epsilon हमारा क्या होता है कि किसी माध्यम की विद्युतशीलता होती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं ये हमारा कहाँ पे यूज होता है। तो जैसे कि हमें पता है जब हम कूलम्ब्स का नियम पढ़ते हैं तो अगर कोई भी दो आवेश जो है जैसे Q1 या तो ये दोनों धनात्मक Q1 और Q2 आवेश अगर एक दूसरे से यहाँ पे जो है आर दूरी पर रखे हुए हैं, एक दूसरे से यहाँ पे अगर आर डिस्टेंस पर रखे हुए हैं तो हमारा क्या होता है कि इनका एक फार्मूला होता है। क्या फार्मूला होता है? F equal to हमारा क्या होता है one upon four pi epsilon into Q one divided by Q two divided by R square होता है। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि आप हमेशा जो है ये फार्मूला लिखते समय क्या लिखते हैं, यहाँ पे one one upon four pi epsilon naught लिखते हैं। यहाँ पे epsilon की जगह हमेशा क्या लिखते हैं, epsilon नॉट लिखते हैं। तो बेटा मैं आपको बता दे रहा हूँ ये हमने यहाँ पे जो है ये कोई भी माध्यम हो सकता है, हमने ये कंसीडर नहीं किया है कि हमारा ये हवा है या निर्वात। जब हवा या निर्वात होता है तो ही हमारा जो है epsilon नॉट लिखा जाता है हवा या निर्वात के लिए। तो अभी हम किसी भी माध्यम की बात कर रहे हैं, अगर कोई भी माध्यम होता है तो हम क्या लिखते हैं, epsilon लिखते हैं। तो F equal to one upon four pi epsilon into Q one Q two divided by R square, इन दोनों के बीच लगने वाला हमारा क्या होता है, बल होता है। अब जो ये epsilon होता है यही हमारा क्या बताता है, यही हमारी जो है माध्यम की विद्युतशीलता को बताता है। जो भी यहाँ पे माध्यम है उसकी क्या बताएगा, उस माध्यम की जो है माध्यम की विद्युतशीलता। तो बेटा अब हम यहाँ पे यही डिटेल में पढ़ेंगे एक्चुअल में हमारा जो है माध्यम की विद्युतशीलता होती क्या है, इसका मतलब क्या है, अब हम यही पढ़ेंगे। सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं, उसके बाद हमें आइडिया होने लगेगा कि माध्यम की विद्युतशीलता क्या होती है। तो इसकी जो परिभाषा होती क्या होती है कि ये किसी भी पदार्थ का जो है गुण होता है। कोई भी पदार्थ है, चाहे जैसे कि जो हमारी एयर है, हवा है, पानी है, जल है, ये सब जो है किसी न किसी कणों से मिलकर बने हैं, तो इसमें कोई ना कोई कण है, तो इसको हम एक तरीके से पदार्थ बोल सकते हैं। जैसे कि हमारा लकड़ी हो गया, ये भी एक पदार्थ है। तो अब ये सारी चीजें क्या है कि अगर जो कोई भी ऐसी चीज है, कोई भी पदार्थ है, तो ये क्या होता है, पदार्थ का गुण होता है जो क्या करता है, उस पदार्थ में अगर हम जो है क्या करें, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करना चाहें, अगर उस पदार्थ में अगर हम क्या कर रहे हैं, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करने जा रहे हैं, तो पदार्थ पदार्थ क्या करता है, उसका विरोध करता है। और ये जो माध्यम की विद्युतशीलता होती है वो उसी पदार्थ द्वारा जो प्रदर्शित विरोध होता है उसी की माप को बताता है कि कितना विरोध उत्पन्न कर रही है अगर उस पदार्थ के अंदर अगर हम विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करना चाह रहे हैं। तो यही हमारी क्या होती है, माध्यम की विद्युतशीलता। अब इसको हम यहाँ पे थोड़ा सा एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि हमारा जो है जैसे ये हम कंसीडर कर लेते हैं हमारा ये हवा है, ओके, तो यहाँ पे अगर हम कंसीडर कर लेते हैं ये हमारा एयर है। अब ये हम क्या कंसीडर कर लेते हैं, ये हमारा जो है यहाँ पे हम जो है तीन अलग-अलग माध्यम कंसीडर कर लेते हैं। जैसे कि ये हम मान लेते हैं हवा है, और ये हम मान लेते हैं हमारा जल है, अब ये मान लेते हैं हमारा क्या है, कांच है। तो हमने क्या किया है, हमने आवेश को यहाँ भी रख दिया है, एक धनात्मक आवेश को यहाँ भी रख दिया है, अब एक धनात्मक आवेश को यहाँ भी रख दिया है और एक धनात्मक आवेश को हमने यहाँ भी रख दिया है। तो अब हमें पता है कि हवा के अंदर हमारे कण क्या होते हैं, बहुत दूर दूर होते हैं, काफ़ी ज़्यादा दूर दूर होते हैं हवा के कण, आपको तो फील भी होता होगा ये। और जल में तो आपने पानी देखा ही है, तो उसमें कण क्या होते हैं, थोड़े थोड़े पास होते हैं। तो अब इसके बाद जो है, जो हमारा जो हमारा कांच होता है उसमें जो हमारे मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो अणु होते हैं, बहुत बहुत ज़्यादा पास होते हैं, तभी तो ये बेटा ठोस होता है, तभी तो ये हमारा क्या होता है कि थोड़ा बहुत ज़्यादा जो है ठोस होता है कांच जो है। तो यहाँ पे कण क्या होते हैं, बहुत पास पास होते हैं। तो अब क्या है कि जब हमने यहाँ पे जो है कोई आवेश रख दिया है तो हम हम क्या कर रहे हैं, जैसे ही आवेश रखते हैं तो इसके अगर धनात्मक आवेश है तो धनात्मक आवेश से दूर की तरफ हमारा क्या उत्पन्न होना स्टार्ट हो जाता है, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है बेटा, तो क्या करता है, इन माध्यमों में हमारा क्या करता है, डिस्टर्बेंस उत्पन्न करता है। क्योंकि अब ये विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है तो ये जो हमारा इन माध्यमों का जो यहाँ पे जो अणुओं का जो अरेंजमेंट है, व्यवस्थित अणु जो हमारे हैं, उनको क्या करेगा, ये विद्युत क्षेत्र उनको डिस्टर्ब करने की कोशिश करेगा। तो अब ये जो माध्यम है ये नहीं चाहेगा कि उसके अणु क्या हो, डिस्टर्ब हो। मीन्स क्या करेगा, इस डिस्टर्बेंस का हमारा क्या करता है, ये माध्यम अपोज करना स्टार्ट कर देता। और यही जो हमारा अपोजिशन की जो अ, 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 जो है मेजरमेंट होता है, मीन्स हमारी जो विरोध की जो माप होती है, वही क्या बताता है हमारा जो है इस माध्यम की हमारी जो है विद्युतशीलता को बताएगा। अब ये अलग-अलग माध्यम के लिए अलग-अलग क्यों होती है, क्योंकि हवा जो है जो विरोध उत्पन्न करेगा, जो विरोध की माप होगी, हवा के लिए कुछ और होगी, जल के लिए कुछ और होगा, कांच के लिए कुछ और होगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हवा के कणों की जो व्यवस्था होगी वो कुछ और होगी, जल के कणों की व्यवस्था कुछ और होगी, कांच के कणों की व्यवस्था कुछ और होगी। तो यहाँ पे अलग-अलग जो है पदार्थ के के अंदर की जो व्यवस्था होती है अलग-अलग होती है, इसलिए जो विरोध की माप है अलग-अलग पदार्थ के लिए अलग-अलग होगा। अगर हम इसको यहाँ पे epsilon ए से डिनोट करें और इसको epsilon डब्ल्यू से डिनोट करें और इसको epsilon जो है जी से डिनोट करें कांच के लिए, तो हमारा जो है ये epsilon ए जो है हमारा हमारा ये तीनों हमारे आपस में जो है इक्वल नहीं होंगे। अब इसके बाद बेटा मैं इसमें आपको एक और चीज बताई, ये तो माध्यम की विद्युतशीलता हमने देख ली जो कि epsilon से डिनोट करते हैं। इसी फार्मूले में हमारा एक और चीज आती है सापेक्षिक विद्युतशीलता, जिसको हम किससे डिनोट करते हैं, epsilon आर से। थोड़ा सा ब्रीफ में इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो यहाँ पे epsilon आर क्या होती है, हमारी सापेक्षिक विद्युतशीलता होती है। तो अब आपको यहाँ पे बेटा नाम से ही पता चल रहा है सापेक्षिक विद्युतशीलता मीन्स ये किसी न किसी के सापेक्ष लिया जाएगा, आपको नाम से ही यहाँ पे हो रहा है। सापेक्षिक मीन्स किसी न किसी के क्या लिया जाएगा, सापेक्ष।
मीन्स किसी के रेस्पेक्ट में अब हम बात करेंगे, किसी के सापेक्ष बात करेंगे। अब जैसे कि अगर हम यहाँ पे ये निकालना चाहें कि जल के सापेक्ष हवा की विद्युतशीलता क्या होगी या हवा के सापेक्ष कांच की विद्युतशीलता क्या होगी या हमारा कांच के सापेक्ष हमारा जो है जल की विद्युतशीलता क्या होगी, तो मीन्स अब हम सापेक्ष की बात कर रहे हैं। तो सापेक्ष की जब बात करते हैं तो हमारा जो है, जैसे कि हम इसको एक एग्जाम्पल से समझेंगे, हम यहाँ पे जो है PHYSICS में हम जो है मैकेनिक्स में हम एक सापेक्षिक जो है वेग भी पढ़ते हैं। जैसे ए का जो है बी के सापेक्ष वेग जब भी लिखते हैं, यहाँ पे क्या होता है, ए का जो है बी के सापेक्ष वेग लिखते हैं, तो यहाँ पे क्या बताता है, ये भी सापेक्षिक वेग बताता है। तो इसी तरीके से ये सापेक्षिक विद्युतशीलता बताता है। तो जैसे कि अगर हम जो है यहाँ पे अगर हम यहाँ पे किसकी बात करें, अगर हम epsilon आर को क्या लिख रहे हैं कि अगर हम सापेक्षिक जल की, अगर हम जल की विद्युतशीलता अगर हवा के सापेक्ष लिखना चाहें तो हम किस तरीके से लिखने हैं, कांच की विद्युतशीलता हवा के सापेक्ष क्या हो जाएगा, हम क्या लिखते हैं फिर कांच की विद्युतशीलता डिवाइडेड बाई हवा की विद्युतशीलता। हम यहाँ पे इस तरीके से जो है सापेक्षिक विद्युतशीलता को भी हम यहाँ पे इस तरीके से लिखते हैं। तो ये होता है हमारा जो है यहाँ पे सापेक्षिक विद्युतशीलता। तो इसीलिए जब हम जो है किसी माध्यम की विद्युतशीलता की बात करते हैं, जैसे अगर हम यहाँ पे ग्लास की विद्युतशीलता की बात करें, epsilon जी इक्वल टू हमारा क्या हो जाता है यहाँ पे जो है epsilon R into epsilon air. अब हवा को हम यहाँ पे epsilon नॉट भी लिखते हैं, तो इसीलिए हमारा जो है, जो हमारा कूलाम के नियम में जो कूलाम लॉ में जो हमारा फार्मूला होता है यहाँ पे F equal to one upon four pi epsilon naught epsilon R हो जाता है इंटू हमारा क्या हो जाता है, अब इसके बाद Q one into Q two divided by R square हो जाता है। तो ये epsilon epsilon आर क्या बताता है, जिस माध्यम में हम यहाँ पे बल देख रहे होते हैं उस माध्यम का जो है हवा के सापेक्ष विद्युतशीलता ये होती है, तभी तो यहाँ पे हमारा जो epsilon naught into epsilon R फॉर्मूले में आ जाता है। तो यहाँ से हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। Okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।